जोहार आप सभी को राम राम के आप लोग को मैंने वादा किया था आमने सामने आकर बात चीत होगी जब सुबह मैं रांची पहुँचा तो मौसम ज़्यादा खराब हो गया हेलिकॉप्टर उड़ नहीं सकता था इसलिए मैंने तय किया कि सडक के रास्ते ही जमसेत्पुर जाओंगा रास्ते भर बारिश भी अपने आशिरवात बर्षा रही थी और भीगते हुए लोगों को पहरे पता नहीं तक मैं जाने वाला हूं लेकिन जैसे जैसे रास्ते में लोगों को पता चलने लगा भारी बारिश के बीज भी हात में जंडा लेकर के लोग पुरे रास्ते में खड़े थे स्थान स्थान पर खड़े थे ये प्यार ये आशिरवात मेरे जीवन की बहुत बड़ी पूजी है साथियों बारिश कितनी ही तेज क्यों न हो रुकावटे कितनी ही जाजा क्यों न हो लेकिन कोई भी रुकावट मुझे आप से अलग नहीं कर सकती है मैं आपके दर्शन किये बिना वापिस नहीं जा सकता हूँ और इतलिए बाइरोड भी मैं आपके दर्शन करने के लिए पहुँच गया साथियों करांती और बलिदानों की ये धर्ती बगवान बिर्शा मुंडा के तब त्याग और आशिरवाद की धर्ती वो धर्ती जिसने पोटो हो जैसे कुलहान के महान युद्धा दिये जिसने जम्षेजी जैसे उद्धि के आजाज भारत के सपनों को सीचा था मैं जारखन की इस महान धर्ती को प्रणाम करता हूँ साथियों आज कर्मा पुपीच यहां आने से पहले मुझे जारखन को विकास की कई बड़ी सोगात देने का सोबाग्य भी मिला है मैं कर्मा परवकी आप सभी को बधाई देता हूँ साथियों उत्सव के इस माहोल में आज जारखन को छे नई बंदे भारत ट्रेने मिली है जारखन के अलग-अलग शहरों में लोगों को आप आदुनिक सुमिताओं के साथ हाई स्पीड सफर का अनुभव मिलेगा इसका बड़ा फाइदा मद्दंबर को होगा उद्यमियों को होगा इससे युवाओं के लिए रोजगार और प्रगति के भी आउसर बनेंगे साथियों आज जारखन के हजारों गरीबों इनमेंसे जांदातर घर मेरी माताओं बेहनों के नाम पर है कर्मा पूजा के दीन बेहने अपने भाई की लंबी आयू के लिए प्रांथना करती है आज आपका ये भाई अपनी बेहनों को अपने पक्के घर का उपहार देकर धन्य हो गया है साथियों कुछी महिने पहले मैं लोकसभाज चुनाव के दवरान भी आप सबका आशिरवाद मांगने जारखंड आया था आप उस तप्ती गर्मी में भी मुझे अपना स्नेह देने आये थे दुनिया ने देखा एक तरफ सारा विपक्ष मोदी को हराने के लिए बेचेन पूरी जमात बड़े बड़े शड़ियंत्र बड़ी बड़ी साजी से जूट फैलाने की इतनी बड़ी मशिनरी इतना बड़ा अफवा का तंत्र देश को बाटने वर तोडने वाली ताकत हैं लेकिन आपका आशिरवाद उन सब पर भारी पड़ा मैं आपके इस प्यार के लिए आपके आशिरवाद के लिए भी आपका धन्यवाद करता हूँ मेरा सवभाग्य है आज देश के दलीत, वन्चीत, गरीब, आदिवासी और महिलाओं का आशिरवाद मुझ पर है देश को मोदी पर भरोसा है आज युवाओं का भरोसा मोदी पर है मध्यमबर का भरोसा मोदी पर है और इस भरोसे को मजबुत बनाने के लिए मोदी कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ेगा मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की आप इतने उत्सा में हैं इतनी आवाज आ रही हैं शायद सब को सुनाई नहीं देता होगा मेरी प्रार्थना है आपका उत्सा बनाए रखिये लेकिन अगर थोड़ी शांती रखेंगे तो मेरी बात सब दूर पहुँच पाएगी तो मैं चालू करो बात बताओ साथियों जार खंड और भाजपा का रिस्ता सिरफ एक राजनीती का रिस्ता नहीं है यह रिस्ता दिल का है यह रिस्ता अपने पन का है जार खंड का सपना भाजपा का अपना सपना है मैं आप सब से पूछता हूँ कि आप जवाब देंगे जड़ा आथ उपर गड़के बताईए जवाब देंगे सब के सब जवाब देंगे जड़ा मुझे बताना अलग जार खंड राज का सपना किसकी सरकार में सपना पुरा हुआ भाजपा सरकार में किसकी सरकार में आकांग्ची जिला योजना के जरिये जार खंड के पिछडे जिलों के विकास की चिंता पहली बार किस सरकार ने की भाजपा सरकार ने की बगवान बिर्सा मुंडा की जन्मजेंती पर जन जातिये गवरव दिवस की शुरुवात किस सरकार ने की भाजपा सरकार ने की आप भी जानते हैं कैसे देश में दसकों तक आदिवासी युवाओं को शिक्षा व्यवस्ता से दूर रखा गया ऐसे में किसने आदिवासी बच्चों के लिए अच्छी शिक्षा की चिंता की किसने चार सो से जादा एक लद्य आदिवासी विद्या ने बनाये बीजेपी की सरकार ने और इतना ही नहीं आदिवासी समाचेक महिला को देश की रास्पती किसने बनाया तो जवाब एक है भारतिय जनता पार्टी ने बनाया साथ यो पहले की सरकारे खनीच संसाधनों से संपन्न जारखन और दूसरे हिलाकों से केवल वसुली करती थी मैंने डिस्टिक मिनरल पाउंडेशन यानि डीमेप बना कर आपको आपका हक दिलाया आज भी बाजपा केंद्र में रहकर जारखन के विकास के लिए पूरे समर्पन भाव से सेवा भाव से काम कर रही है मैं आपको विश्वाद दिलाता हूं आप राज्य सरकार में भाजपा को मोका दिजिए जारखन के विकास के लिए भाजपा कोई कोर कसर बाके नहीं छोड़ेगा साथियों जारखन के तीन सबसे बड़े दुश्मन है यह जारखन के दुश्मनों को जारखन के लोग जितना जल्दी पहचानेंगे उतना जारखन का भाग्य सुनिश्चित होगा जारखन के यह तीन दुश्मन है जेमेम आरजेडी और कॉंगरेस जारखन के निर्मान का बदला आज भी आरजेडी जारखन से उतारती है और कॉंगरेस को तो जारखन से नप्रत है ही कॉंगरेस पार्टी ने इतने दसक तक दिल्ली में बैठकर देश पर राज किया लेकिन इनों ने देश के दलीट पिछड़ा और आदिवासी समाज को आगे नहीं बढ़ने दिया साथियों ये लोग स्वार्त और सत्ता में किसी भी हद तक जा सकते हैं आप देखिए ये जे में वाले जिनोंने आदिवासीों के वोट से अपनी राजनीती चमकाई आज वो किसके साथ खड़े हैं ये लोग आदिवासीों के जंगल जमीन पर कबजा करने वालों के साथ हैं इस समय जार्खन का बहुत बड़ा मुद्दार गुस्पेट हर जार्खंडी के लिए चिन्ता का विशय बना हुआ है नवजवान बेटियों के हर माबाप के लिए राज की निंद उड़ाने वाला बना है दो तिन दिन पहले ही जार्खंड हाईकोट ने एक स्वतंत्र पैनल से गुस्पेट की जाँच के आदेज दिया है लेकिन यहाँ जेमेम सरकार ये मानने के लिए तैयार नहीं है कि जार्खंड में गुस्पेट हो रही है भाई और बहनों आज संथाल परगना और कुलहान में बंगलादेशी और रोहिंग्या गुस्पेट आपका वोट नहीं चाहिए ये दल मजहब के नाम पर अपना वोट बैंक बनाना चाहते हैं यही समय है हमें इस खत्रे को यहीं पर रोकना होगा इसके लिए जारकन के हरेग नागरिक को एक जुट होना होगा भाजपा को मजबूत करना होगा साथियों वोट बैंक की पोलिटिक्स करने वाले लोग किसी के भी सगें नहीं होते जेमेम सरकार के पाँच साल का कारकाल इसका सबूत है वोट लेने के लिए लोग आदिवास्यों के नाम पर राजनीती करते हैं लेकिन जेमेम के लिए आदिवासी समात का सम्मान नहीं अपना सियासी फाइदा सबसे उपर है आज जारखन का गरीब आदिवासी पुचराए क्या चमपई सोरेंजी आदिवासी नहीं थे क्या क्या वो ये गरीब परिवारते नहीं आते थे क्या लेकिन जिस तरह उन्हें अपमानित किया गया जिस तरह मुख्यमंत्री की कुर्शी कब जाने के लिए उन्हें अपमानित करके हटाया गया उससे जारखन के हर गरीब आदिवासी का दिल गहरी चोट पहुँची है दुख से भरा हुआ है सीता सोरेंजी तो उनके ही परिवार अपने ही परिवार से थी लेकिन एक महिला होने के बावजुद उन्हें अपमानित और बेदखल किया गया इसका जवाब जारखन का हर आदिवासी देगा जारखन की हर माता हर बैड हर बेटी देगी साथियों जारखन का निर्मान बड़े सपनों के लिए हुआ था लेकिन इन सपनों का इन आकांग्छाओं का क्या हुआ ये सब ब्रच्टा चार और लूट की भेट चड़ गए और आप जानते हैं इस देश की सबसे बैइमान और महा ब्रच्टा पार्टी एक ही है कॉंग्रेस पार्टी इस देश का सबसे ब्रच्टा परिवार एक ही है कॉंग्रेस का परिवार ब्रच्टा चार की सारी धाराए वही से निकलती है ये जे एम एम वाले भी उसी स्कूल से ट्रेनिंग लेते हैं और उस स्कूल का नाब है कॉंग्रेस स्कूल अप करप्शन जारखन मुक्ति मोर्चा ने पांच सार में केवल एक ही काम किया है जारखन की लूट और चारों तरब प्रस्टा चार जे एम एम सरकार ने जल, जंगल, जमीन सम्में प्रस्टा चार किया है एक और यहां का गरीब शहरों में रहने वाला मद्यमबग एक एक रुपिये के लिए पसीना बहाता है दूसरी और इस सरकार के मंत्री और इनके साउसत के ठिकानों से उनके नो करों के एड़े से सेकडो करोड कैश बरामद होता है हजारों करोड रुपिये के गोटाले होते है आपको याद है ना कैसे नोटों के पहाड जारकन से निकले थे टीवी में महिनों तक वो नोटे के पहाड दिखाए जाते थे ये नोटों के मशीन से नोट नहीं आई ये नकली नोट नहीं थे ये आपकी महनत की कमाई का पैसा उन्होंने लूट करके जेब बरा था ये आपका पैसा है भाव्यों बहनों इस चुनाव में ये ब्रस्ताचार करने वाले आपके धन को लूटने वाले देश के खजाने को लूटने वाले जार्खन के खजाने को लूटने वाले उसकी पाई पाई का हिसाब करना हम सब की जिम्मेदारी है मुझे आपको साथ चाहिए भाईयो आज यहाँ राज्य सरकार के सवरक्षण में जार्खन के खान, खनीज, बालो सब की लूट हो रही है इनोंने सेना की जमीन तक को नहीं छोड़ा इनोंने जार्खन के लोगों की जमीन को भी नहीं छोड़ा मुझे यहाँ के लोग बता रहे थे अपनी जमीन बचाने के लिए लोगों को बाउड लगाना पड़ता है कि जमीन भी काउँ नहीं है और ये हालत जमसेदपूर जैसे शहरों तक में है साथियों जेमेम बालों की अब चला चली की बेला आ चुकी है और इसे लोग बोखलाए हुए है बाजपा के नेताओं पर जूटे केस ला दे जा रहे है सत्ता जाने के डर से इन्होंने अपना जूट का पिटारा निकाल दिया है आप मुझे बताइए इन्होंने जब तक नोकरी नहीं तब तक बेरोजगारी भक्ता का बादा किया था कितने बेरोजगार युआओं को बेरोजगारी का भक्ता मिला मिला क्या इन्होंने शहरी रोजगार युजणा चुरू के शहरों में रोजगार मिला क्या उल्टे वो युजणा ही दो माने में बंद हो गई हालात ये हैं कि बरती परिशाओं के नाम पर राज में पंद्रा से जादा युआओं की जान तक चली गई पंद्रा नौजवान उस मा के लाडले उस बहन के भाई इस सरकार की गलत ववस्था के कारण अपनी जान गवा बैठे प्रदेश सरकार सम्वेधन सिल होने की जगह जखमों को कुरेदिने में लगी है इस गटना में जिन युवाओं की जिन्दिगी गई है मैं उन्हें स्रदांजली देता हूँ उनके परिवारों को सांत्वना देता हूँ और मैं वादा करता हूँ जार खंड में कुछी महिनों के बाद जब बीजेपी सरकार बनेगी एंडिये सरकार बनेगी तो इस सारे मामले की जांच करवाई जाएगी और जिम्मेवार लोगों को हर प्रकार से कानूनी सिकंजा कसा जाएगा साथियों जार खंड की वर्तमान सरकार को युवाओं की कोई चिंता नहीं है इन्होंने हर साल जे पी एस्सी और जे एससी की परिशाएं आयोजित करवाने का वादा किया लेकिन वादा पूरा करने की जगह सरकार के सवरक्षन में नोकरी बेचने वाले गिरोपनप रहे हैं यहाँ पेपर लिख करने वालों को शहद दी जा रही है हर परिशा गड़बडियों का शिकार है युवाओं के बविस्ते हैं खिलवार करने वाली ऐसी राज्य सरकार को हमें जारकन से हटा नहीं होगा यहाँ की सरकार आप से सर्फ जुठ बोल सकती है जूठे वाई दे कर सकती है भाई और बहनों गरीबों को जासा देने के लिए इन्होंने पैट्रोल डीजन देने में की योजना भी चलाई थी आप में से किसी को पैट्रोल डीजन मिल रहा है क्या नहीं मिल रहा ना क्योंकि ये वो योजना भी जूठा दिलासा था उसे भी दो महिने में बंद कर दिया गया अब ये महिलाओं को पैसे देने के नाम पर गरीबों को बर्माने के लिए नए नए तिकणम लगा रहे हैं इसलिए आपको ऐसे दोखे बाजों को सरकार से बहार निकालना है साथियों बादे करना और उन्हें पूरा करना ये केवल बीजेपी ही करती है एक और हमारी सरकार है हमने चुनाओं में गरीबों को तीन करोड और पक्के मकान देने का बादा किया था पिछले महिने इस सरकार ने इसको मंजुरी भी दे दी है हमने सत्तर साल ते अधिक उम्रा के हर बुजुर्ग को मुफ्त इलाज की गारंटी दी थी कुछी दिन पहले सरकार ने उस पैसले पर भी महर लगा दी है हम हर गर तक जल पहुचा रहे हैं हम लगातार छोटे किसानों को पी एम किसान सम्मान नी दी दे रहे हैं लेकिन भाई यो बहनों आपको याद होगा डेर सारी गोच राएं कॉंग्रेस पार्टी ने भी की थी कॉंग्रेस ने पितले लोग सबाद चुनाओं में युवाओं और महिलाओं को एक एक लाख रुपे देने का बादा किया था लेकिन जब महिलाएं ये पैसा मांगने कॉंग्रेस दफ्तर पर गई तो महिलाओं को अपमानित किया गया जहाँ जहाँ कॉंग्रेस की सरकारे हैं वहाँ वहाँ ऐसे जूट की दुकान ऐसे ही जूट की दुकान खोली जा रही है साथियों जे एम एम वाले भी जब जब कुछ देने की बात करें तो सावधान हो जाईए क्योंकि जे एम एम को भी ये ट्रेनिंग कॉंग्रेस से ही मिली है जब भी ये कुछ देने की बात करेंगे तो आपकी जेप पर डाकाट डालेंगे मैया सम्मान योजना के नाम पर महलाओं से तिन तिन सो रुपए मांगे जा रहे है अब हुआ आवास के नाम पर पचीस हजार रुपए तक की बसूली हो रही है केंदर सरकार की योजनाओं में भी जहां इने मोका मिल रहा है ये पिछले दरवाजे से लाभारतियों के गुमरा करके उनसे भी बसूली कर रहे है मूटेशन और नाम सुधार जैसे काम करने वाने के लिए पाँच पाँच हजार देने पड़ते है मैं आप से पूछता हूँ जनता को लूटना ही जिनका पेशा हो वो आपको कभी भी कुछ देंगे क्या ये जवाब देने का मोका आपको आने वाले चुनाओं में मिलेगा सात्यों मुझे विश्वास है कि जारखन की जनता जारखन के विकांच के लिए वोट करेगी आप सब एक बार फिर बाहजवाब पर अपना आशिरवाद बरसाएंगे आप सब इतनी बड़ी तादाद में इतने उत्सा से भरे हुए आप लोगों को देख करके मुझे बविश साफ नजर आ रहा है आपने इतनी बड़ी तादाद में आकर हम सब को अशिरवाद दिया मैं आप का रदय से बहुत बहुत आभार व्यक्ता करता हूँ मेरे साथ बोलिए भारत माता की दोनों मुट्टी बंद करके पुरी ताकत से बोलिए मोबाइल फोन की फ्लेश लाइट भी चालू कर दीजिए सब के मोबाइल की फोन की फ्लेश लाइट चले ढहता हुआ झालू मुटरी लाइट लाइश से लाइब। कर भाइब। मैं औभबावराइब भी द है हैाँ